हलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल मिस्टर टॉक तो दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका जो वाटसप है वो हैक हुआ या नहीं वो कैसे पता करें तो दोस्तो आपका जो वाटसप है वो हैकर से आप कैसे बचा सकते हो वो भी मैं यहाँ पर आपको पताऊं लेकिन first time आप मेरे वीडियो को देख रहे हो, मेरे चैनल को देख रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकोन को जरूर क्लिक करना और एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों, तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो जानने के लिए सबसे पहले तो आपको अपना WhatsApp है वो open कर लेना है WhatsApp open करने के बाद यहाँ पर आपको three dot वाला option मिलेगा उस पर आपको click कर देना है उसके बाद आपको WhatsApp web पर click कर दो यहाँ पर जो तीशरा option है उस पर click कर दो और यहाँ पर कुछ देखो WhatsApp web यहाँ प तो आपका जो web whatsapp है वो कोई other device में on नहीं है ठीके यह आपको तेह कर लेना है पहले तो यहाँ पे देख लेना है ठीके अगर किसी और device में यह link होता तो यहाँ पे आपको उस device का नाम लिखा हुआ आता ठीके और उसके नीचे last activity और date and time यहाँ पे लिखा हुआ था तो आपको पता चल जाता कि कौन से device में यह login है आपका whatsapp ठीके तो उसको आप logout करने के लिए उस device पे आपको यहाँ पे click करना है और logout कर देना है यहाँ पे logout का option आपको मिल जाएगा ठीके तो आप वैसे वहाँ से logout करोगे तो दूसरे जो device में आपका whatsapp चल रहा है वो logout हो जाएगा ठीके यह थी पहली trick उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से back चले जाना है back जाने के बाद यहाँ पे फिर से आपको three dots पे click करना है यहाँ पे settings में चले जाना है settings में यहाँ पे आपको chats का option मिलेगा उस पे click करो इस पे click करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे scroll करना है नीचे यहाँ पे chat backup का option है उस पे click कर दो जैसे chat backup पे click करोगे तो यहाँ आपे देखो google account का option है ठीक है Google account to यहाँ पर आपको click करना है और यहाँ पर देखो Google Acount जो मेरा Gmail account है वो यहां पर है लिए तो यहाँ पर आपको यह देख ले üzी नहीं कि यहाँ पर किसी और का गुगल account है या नहीं अगर किसी और गुगल account में जा रहा है ठीक है तो यह पहले तो आपको confirm कर लेना है तो उसको कैसे stop करना है तो यहाँ पर आपको cancel पर click कर देना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर देखो backup to google try तो यह जो google account है उसके google try में backup कब कब जा रहा है वो यहाँ पे show होगा ठीक है अगर यहाँ पे daily होगा तो daily backup जा रहा होगा weekly और monthly तो ऐसे तो यहाँ पे आपको stop करने के लिए क्या करना है never पे click कर देना है never पे click करने के बाद यहाँ पे cancel कर देना है cancel करने के बाद फिर से आपको google account में जाना है और यहाँ पे आपको अपना account है उसको select कर लेना है और दूसरा account है उसको delete कर देना है ठीक है दोस्तो तो यह थी trick आपका जो whatsapp hack है या नही वो जहनने की दोस्तो तो दोस्तो यहाँ पे आपको क्या करना है daily routine पे यह check करते रहना है आपको कि आपका google account hack है या नहीं किसी और के device में यह चल रहा है या नहीं तो यह आप ऐसे पता कर सकते हो दोस्तो तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो like करे, share करे, subscribe ज़रूर करे और bell icon को ज़रू click करे क्योंकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे मेरी चैनल पे, thank you so much for watching and दोस्तो subscribe करना ना भूले, thank you so much